नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में पेट्रोल और डीजल का जो मूल्य है, जो प्राइस है, वो कैसे निर्धारित होता है। और जो यहाँ पर आपके सामने नीचे एक हेडिंग आप देखेंगे ना, state versus centre on fuel tax, यानी कि स्टेट कितना टैक्स लगा रहा है, स्टेट सेंटर कितना टैक्स लगा रहा है तेल के ऊपर, जिसके चलते तेल जो है वो काफी ज्यादा महंगा होता जा रहा है। और आज की डेट में सबसे बड़ा मुद्दा तो तेल ही है। मैं कहूँ कि तेल इतना ज्यादा प्रभावित करता है किसी देश को, वहां पर सरकार गिर भी सकती है और सरकार बन भी सकती है। तो इतना इंपॉर्टेंट इशू हो जाता है हमारे देश के अंदर या फिर बाकी के देशों के अंदर ये फ्यूल प्राइस। ओके, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता देता हूं कि पीडीएफ जो है वो एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अभी हाल ही में क्या था, प्रधानमंत्री जी द्वारा एक ऑनलाइन एक डिजिटल बैठक बुलाई गई थी, वर्चुअल बैठक इसको कहते हैं। तो प्रधानमंत्री जी ने कहा, यानी नरेंद्र मोदी जी ने कहा, जितने भी जो विपक्ष शासित राज्य हैं जहां पर अपोजिशन की सरकार है, फॉर एग्जांपल की जहां पर BJP की सरकार नहीं है, दूसरी पार्टी की सरकार है, तो उनसे कहा कि आप अपने नागरिकों को थोड़ी राहत दे दीजिए। राहत ऐसे दे दीजिए कि हमने जो हमारा टैक्स है, यानी जो एक्साइज जो ड्यूटी है तेल के ऊपर, फ्यूल के ऊपर, वो कम कर दिया, लेकिन आप अपने राज्य में कम नहीं कर रहे हो, जिसके चलते वहां के जो नागरिक हैं उनको फायदा नहीं मिल पा रहा है। तो आज की डेट में जहां पर एक हम देख रहे हैं कि रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है और बहुत सारे रीजन के कारण जो ग्लोबल प्राइस है, ग्लोबल क्राइसिस है, जो प्राइस है इसका फ्यूल का, वो इंक्रीज होता जा रहा है। तो इस संकट के समय में एक टीम के तरीके से हमें काम करने की जरूरत है ताकि लोगों का भला हो, लोगों को यहाँ पर राहत मिले, उनके ऊपर जो इकोनॉमिक बर्डन है, आर्थिक बोझ है, उसको हम कम कर सकें। ये बात प्रधानमंत्री जी द्वारा एक वर्चुअल मीटिंग के दौरान ये बात बोली गई थी। और उस वक्त एक चीज काफी ज्यादा वायरल भी हो रही थी कि जो दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल, उन्होंने जैसे वहां पर रिएक्ट किया था, तो ये काफी ज्यादा वायरल भी हुआ था उस वर्चुअल मीटिंग में। तो यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, झारखंड, तो यहाँ पर राज्यों के द्वारा पेट्रोल और डीजल पर जो वैल्यू एडेड टैक्स है इसको कम नहीं किया गया है। वैट क्या होता है, यानी वैल्यू एडेड टैक्स, यानी इसकी शॉर्ट फॉर्म होती है वैट। वैट एक कंजम्पशन टैक्स है जिसको ऐड किया जाता है प्रोडक्ट के अंदर हर पॉइंट के ऊपर सप्लाई चेन के दौरान जहां पर वैल्यू ऐड की जाती है। तो यहां पर आपके सामने इसकी डेफिनेशन भी लिखी गई है हिंदी के अंदर और यहां पर इंग्लिश के अंदर। अब यहां पर इसको ऐसे समझेंगे, जो हमारे देश के अंदर जो पेट्रोल और डीजल के प्राइस है ना, अगर आप उसकी वैल्यू देखते हैं, बेस वैल्यू यानी बेस प्राइस, यानी आता कितना है, देखिए ये हमको पड़ता है अगर सरकार इस पे टैक्स ना लगाए ऐसे ही जैसे देश से किसी दूसरे से बाहर से मंगाया और हमको ऐसे दे दे, तो हमें 56 रुपये पर लीटर पेट्रोल आएगा और डीजल जो है 57 यानी लगभग लगभग 58 रुपीज के नजदीक डीजल आएगा। हाँ, डीजल महंगा होता है एज कंपेयर टू पेट्रोल जब बाहर से लेके आते हैं।
फिर इनके ऊपर थोड़ा बहुत किराया लग जाता है जैसे यहाँ पर लगा हुआ है। और फिर एक्साइज ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी जो है वो सेंटर के द्वारा ली जाती है, ये सेंटर के द्वारा ली जाती है। फिर यहाँ पर सेंटर के द्वारा आप देखेंगे ना 27.9, ये हर जगह सेम रहती है, हर स्टेट के अंदर ये सेम रहती है 27.9, और पेट्रोल के ऊपर, डीजल के ऊपर 21.80। और जो ये यहाँ पर डीलर कंजम्पशन कमीशन जो होता है, यानी कि जो आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं तो उनका डीलर का कुछ कमीशन होता है, तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है। ओके, फिर इसके बाद वैल्यू एडेड टैक्स आता है। वैल्यू एडेड टैक्स स्टेट के द्वारा लगाया जाता है, एक टैक्स होता है वैल्यू एडेड टैक्स, एक टैक्स है जो राज्य के द्वारा लगाया जाता है। हर राज्य का वैल्यू एडेड टैक्स अलग अलग होता है। हर राज्य, जैसे हरियाणा ने अलग लगा रखा है तो राजस्थान ने अलग लगा रखा होगा, पंजाब ने अलग लगा रखा होगा, कोई कम कोई ज्यादा लगा लेते हैं, जिसके चलते प्राइस जो है अलग अलग राज्यों में अलग अलग देखने को मिलते हैं हमको। तो वैल्यू एडेड टैक्स यहाँ पर जो है लगभग जो सरकारें हैं 17 रुपये जो पेट्रोल के ऊपर और डीजल के ऊपर 14 रुपये लगाते हैं। और जो रिटेल प्राइस जो बनता है यहाँ पर हमारे सामने आके बनता है 105 रुपया, 106 रुपया अभी फिलहाल जो है पेट्रोल का चल रहा है, डीजल का 96 यहाँ पे लिखा हुआ है, डीजल का मुझे एग्जैक्ट अभी पता नहीं है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे ना टैक्स से कि जो एक्साइज टैक्स है, एक्साइज टैक्स से सेंटर को कितनी इनकम होती है, तो यहाँ पर देखिए 2014 में और 2015 में ये जो ब्लू कलर है ये दिखाएगा कि जो ये एक्साइज टैक्स है, ये ब्लू टैक्स, ये जो ब्लू कलर है ये दिखाएगा जो राज्य हैं उनको कितनी प्राप्ति होती है टैक्स से। तो 2014-15 में तो राज्यों को तो काफी रिवेन्यू हुआ करता था एज कंपेयर टू जो सेंटर था उससे, लेकिन आज की डेट में 2020-21 के अगर हम आंकड़ों की बात करें तो जो सेंटर है उसको तो इतनी ज्यादा कमाई हो रही है, लगभग लगभग 3 लाख से भी ज्यादा, यानी 3.5 लाख करोड़ के नजदीक यहाँ पर बात करें इतनी ज्यादा कमाई हो रही है। लेकिन यहाँ पर स्टेट की बात करें तो स्टेट जो है वो 2 लाख भी सिमट के रह रहा है, तो स्टेट को इतनी कमाई हो रही है, काफी हो रही है यहाँ पर कमाई, ऐसे नहीं कहेंगे। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें ना आंकड़ा, स्टेट का अब रिवेन्यू कम हुआ है एज कंपेयर टू सेंटर के मुकाबले। अब बात करते हैं कि जो ईंधन जो फ्यूल है उसके रिटेल प्राइस कैसे डिसाइड होते हैं। जैसे मैंने कहा रिटेल प्राइस जो है ना तीन इसमें कंपोनेंट शामिल होते हैं। फर्स्ट आता है बेस प्राइस, यानी आधार मूल्य जिसको कहते हैं, अंतरराष्ट्रीय तेल की लागत को दर्शाता है, यानी इंटरनेशनल जो रिफ्लेक्ट कॉस्ट करता है इंटरनेशनल ऑयल की। फिर आता है केंद्र उत्पाद शुल्क जिसको सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी बोलते हैं। फिर आता है राज्य कर जिसको वैट बोलते हैं, वैल्यू एडेड टैक्स बोलते हैं। यहाँ पर भारत में पेट्रोल और डीजल की कीमत का एक बड़ा हिस्सा केंद्र और राज्य टैक्स है। मतलब कि यहाँ पर आपने जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पर दिखाया ना 27 यानी 28 रुपया तो टैक्स ले लिया जाता है सेंटर के द्वारा और 17 रुपया जो टैक्स है वो ले लिया जाता है स्टेट के द्वारा। अगर इनको मैं ऐड करता हूं तो यहाँ पर 45 रुपीज जो है वो सेंटर और स्टेट के द्वारा ले लिया जाता है, यानी लगभग लगभग जितने का तो पेट्रोल लिया उतना डबल करके हमको यहाँ पर मिलता है।
यहाँ इसके बाद बात करें जो उत्पाद शुल्क है, यानी कि जो सेंट्रल एक्साइज टैक्स है वो तो पूरे भारत में मैंने कहा एक समान रहता है ऑब्वियसली, क्योंकि सेंटर के द्वारा लगाया गया तो हर राज्य के ऊपर सेम लगाया जाएगा। लेकिन जो वैल्यू एडेड टैक्स है वो अलग अलग राज्यों में अलग अलग सरकारें जो होती है वो अपने हिसाब से वहां पे लगाती है, जिसके कारण क्या है हमें अलग अलग प्राइस देखने को मिलता है। और यही सबसे बड़ा कारण है जो फ्यूल प्राइस है वो काफी महंगा उपभोक्ताओं को पड़ता है। अब बात करें केंद्र सरकार ने क्या किया था, नवंबर 2021 के अंदर ग्राहकों को कुछ राहत देने के लिए पेट्रोल डीजल के ऊपर जो अपना जो सेंट्रल एक्साइज टैक्स है उसको कम कर दिया था। अब यहाँ पर टैक्स तो कम कर दिया था, कितना कम किया था, 5 रुपए टैक्स कम किया था पेट्रोल के ऊपर और 10 रुपया कम किया था डीजल के ऊपर। बावजूद इसके कम करने के कोई भी राहत देखने को नहीं मिली थी, कीमत जो थी वो स्थिर की स्थिर रही थी, एज it is रही थी। अब सबसे बड़ा रीजन एक तो यहाँ पर निकल के आ रहा है रूस और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा है, जिसके कारण क्या है जो वैश्विक कच्चे तेल की ऊंची कीमतों की वजह से भारत में भी जो पेट्रोल डीजल की प्राइस है वो बढ़ रही है। क्रूड ऑयल महंगा हो रहा है, क्रूड ऑयल महंगा हो रहा है तो ऑब्वियसली हमें पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ी हुई मिलेंगी। अब वैट की जो दरों के कारण विभिन्न राज्यों में पेट्रोल और डीजल की कीमतें भी अलग अलग रहती हैं। पेट्रोल और डीजल की जो रिटेल प्राइस है अंतरराष्ट्रीय कीमतों द्वारा नियंत्रण होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि हम अगर देखें ना, हमारी एनर्जी का जो हम बाहर से जो तेल मंगा रहे हैं ना, वो 85% हम मंगा रहे हैं, 85% कम नहीं होता। हम इतनी हमारी जरूरतों को पूरा करने के लिए 85% तेल बाहर से मंगा रहे हैं। ऑब्वियसली कितना ज्यादा हमारे ऊपर बर्डन रहता होगा। तो इसको कम करने के लिए जैसे सरकार ने बहुत सारी स्कीम जैसे चला रखी हैं। अब इलेक्ट्रिकल व्हीकल के ऊपर जैसे मूव होने की बात की गई है गवर्नमेंट के द्वारा कि जल्दी से जल्दी इलेक्ट्रिकल व्हीकल को लेके आया जाएगा, इंट्रोड्यूस किया जाएगा, उसके ऊपर सब्सिडी जैसे दी जा रही है। साथ ही साथ जो ब्लेंडिंग का एक प्रोसेस है कि जो तेल है वो बाहर से मंगाओ, उसके अंदर एथेनॉल मिला दो। एथेनॉल मतलब कि जो गन्ने से बनने वाला जो गन्ने का जूस होता है उससे एथेनॉल बनता है। एथेनॉल जो है वो पेट्रोल में मिला दो, जिससे क्या ब्लेंडिंग कहते हैं उसको, जिससे क्या तेल की मात्रा बढ़ जाएगी। हमने बाहर से 1 लीटर तेल मंगाया फॉर एग्जांपल, इसके अंदर हमने एथेनॉल मिला के इसको 2 लीटर कर दिया, हमें तो 1 लीटर प्राइस देना पड़ा ना, इतना ज्यादा प्राइस तो हमें लेगा लगे, लेकिन हमारी क्वांटिटी बढ़ गई यहाँ पर क्योंकि हमने इसके अंदर एथेनॉल मिला लिया। ऑब्वियसली क्योंकि हमारे देश के अंदर यहाँ पर गन्ने बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं तो यहाँ पर हम एथेनॉल कर सकते हैं। और भी बहुत सारी जो फसल है जिनको हम एथेनॉल के तौर पर यूज किया जा सकता है। अब बात करें, देखिए सरकार को कितनी रेवेन्यू प्राप्त होता है इन टैक्सेस से। देखिए ईंधन पर जो यहाँ पर सेंट्रल टैक्स लगाया जाता है, सेंट्रल एक्साइज टैक्स लगाया जाता है और वैल्यू एडेड टैक्स लगाया जाता है, केंद्र और राज्यों को बहुत इंपॉर्टेंट रेवेन्यू का सोर्स है ये। चाहे वो सेंटर की बात करें चाहे हम स्टेट की बात करें, तेल से बहुत ज्यादा राजस्व रिवेन्यू मिलता है सेंटर और स्टेट को। बजट 2020 के अनुसार, 2020-21 के अनुसार ईंधन पर उत्पाद शुल्क यानी जो सेंट्रल एक्साइज टैक्स है सेंटर ने जो लगाया था उसमें सकल कर राजस्व यानी टोटल जितना राजस्व सरकार ने वसूला था बजट 2020 के इसमें बात बोली गई थी यहां पर एक्साइज टैक्स जिसमें सिर्फ तेल के ऊपर लगाया गया था, ये था 18.4%। फॉर एग्जाम्पल कि सरकार ने टैक्स से 100 रुपया कमाया, इस 100 रुपए में से तेल का रुपया कितना था, लगभग लगभग 18.5 रुपया टैक्स जो है वो तेल से कमाया गया है सरकार सेंटर के द्वारा। अब यहाँ पर राज्यों की बात करें तो राज्य भी कम नहीं है। यहाँ पर राज्य इसी टाइम पीरियड की बात करें 2020-21 के दौरान, यहाँ पर इन सेंटर की बात आ रही है, सेंटर ने रुपयों की बात करें तो सेंटर ने रुपयों में यहाँ पर 3.1 लाख करोड़ रुपया कमाया है कच्चे तेल और पेट्रोलियम उत्पाद पर टैक्स लगाकर। और इस 3.1 लाख करोड़ रुपए में जो सेंट्रल एक्साइज टैक्स लगाया गया है वो है 2.63 लाख करोड़ रुपए, और जो एक्सेस लगाया जाता है उससे 11,661 करोड़ रुपए भी शामिल है। यानी इतना रुपया सेंटर को प्राप्त हो रहा है सिर्फ और सिर्फ टैक्स लगाने से। और इसी टाइम में बात करें स्टेट की तो स्टेट भी पीछे नहीं है, 2.07 लाख करोड़ रुपया उसने टैक्स वसूला है यहाँ पर पेट्रोल और डीजल के ऊपर टैक्स लगाकर। 1.89 लाख करोड़ रुपया इसमें वैट से मिला है। तो इतनी ज्यादा रिवेन्यू जनरेट हो रही है सरकार को, तो सरकार ऑब्वियसली इसको कम तो करना चाहेगी नहीं। अब यही सबसे बड़ा रीजन है कि ईंधन जो फ्यूल है इसके ऊपर टैक्स कम करने को लेकर राज्यों को समस्याएं क्या हो रही हैं। एक तो है इनका रिवेन्यू का प्रमुख स्रोत है। देखिए पेट्रोल और अल्कोहल पर जो टैक्स के माध्यम से राज्य अपने रिवेन्यू जो जनरेट करता है वो एक तिहाई हिस्सा होता है। एक तिहाई हिस्सा का मतलब है अगर एक स्टेट है, मान लें हरियाणा, हरियाणा के अंदर 3 रुपया पूरा इसमें रिवेन्यू मिल रहा है, इस रिवेन्यू में से हरियाणा ने रिवेन्यू यानी जनरेट किया 3 रुपया, इस 3 रुपए में से 1 रुपया तो पेट्रोल और कौन ले गया, पेट्रोल और अल्कोहल, पेट्रोल और अल्कोहल, यहाँ पर शराब यानी पेट्रोल और अल्कोहल, इन्होंने इतना टैक्स दे दिया। अब 1 रुपया, 3 रुपए में से 1 रुपया तो इनसे मिल रहा है, तो इतना बड़ा हानि तो वो सहेंगे नहीं कि भैया हम छोड़ दें, ये तो वो करने से रहे। दूसरा रीजन यहाँ पर एक वैलिड रीजन ये है महामारी का प्रभाव। अभी जैसे आपने देखा कोविड-19 के कारण जैसे जैसे महामारी आई, सरकार को काफी सारी स्कीम चलानी पड़ी। स्कीम चलाने के कारण राजस्व पर ऑब्वियसली कमी आई है, जैसे अनाज देना, अनाज को बांट देना, यहाँ पर सेंटर के द्वारा जो कोविड वैक्सीन के कार्यक्रम चलाना, वैक्सीन फ्री चलाई जा रही हैं, तो इसकी आपूर्ति कहीं ना कहीं से तो गवर्नमेंट करेगी ना, तो वो करेगी कहाँ से? ऑब्वियसली टैक्स लगाकर। भाई ये सारा जो आप देखेंगे ना, एक साइकिल चलती है, आपका रुपया आपसे लेकर उसको अलग कामों में लगाकर आप तक ही वो काम पहुंचाया जाता है, एक साइकिल चल रही होती है ये। अब यहाँ पर राज्यों का एक कंसोलिडेटेड डेफिसिट जो था, यानी एक समेकित राजकोषीय घाटा, वित्त वर्ष 2020 में सकल घरेलू उत्पाद के 2.6% से बढ़कर वित्त वर्ष 2021 में 4.7% हो गया, यानी ऑब्वियसली घाटा बढ़ा है। रीजन क्या था? महामारी के कारण, आर्थिक मंदी के कारण, ये रीजन रहे हैं। अब यहाँ पर मुद्रा स्फीति को कम करने के उपाय, यानी कि क्या कम कर सकते हैं, इन्फ्लेशन को कम किया जा सकता है जो तेल के ऊपर इतना प्राइस बढ़ रहा है। देखिए भारत जो है वो कच्चे तेल को इतना ज्यादा भारी मात्रा में मंगाता है कि ये बहुत ज्यादा मुश्किल होगा कि हम इतनी वैल्यू कम कर पाए, लोगों को राहत मिलवाए। तो फिर भी यहाँ कहा गया कि हो सके तो यहाँ पर राज्य और जो सेंटर है उनको टैक्स कम कर देना चाहिए। और फिर वही बात आ जाती है, टैक्स वो कम कर नहीं पाएंगे क्योंकि उनको रिवेन्यू जनरेट करना है, रिवेन्यू जनरेट करना है क्योंकि उनको अपना घाटा पूरा करना है, तो ये आ जाता है। अभी हाल ही में निर्मला सीतारमन जी ने कहा था, एक बॉन्ड जो थे पिछली गवर्नमेंट ने बॉन्ड साइन दिए थे, पेट्रोल बॉन्ड एक तरीके के फ्यूल बॉन्ड इसको कह सकते हैं। यहाँ पर ये पिछली सरकार के द्वारा जो फ्यूल कंपनीज हैं उनको दिए गए थे। ये कहा गया था कि आप प्राइस मत बढ़ाइए, आने वाले आप एक बार काम करिए, हम आपको बॉन्ड देंगे, ये हम आपको धीरे धीरे चुका देंगे। ये साइन किए थे पिछली गवर्नमेंट ने फ्यूल कंपनीज के द्वारा। आज जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, BJP की गवर्नमेंट है, इस बॉन्ड को भर रही है। काफी सारा जो ब्याज है, जो पैसा है, वो गवर्नमेंट के द्वारा दिया जा रहा है कंपनीज को, क्योंकि पिछली सरकार ने कर दिया था। जिसके कारण कहा था निर्मला सीतारमन जी ने कि आने वाले टाइम में पेट्रोल डीजल के प्राइस कम नहीं हो सकते, हम कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि हम एक एग्रीमेंट में बंधे हुए हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर बात की गई है कि सब्सिडी राज्य के स्वामित्व वाले ईंधन के खुदरा विक्रेतियों को तो कम कीमत पर विक्रय में सक्षम बनाती है। मतलब कि गवर्नमेंट के द्वारा कहीं कहीं पर सब्सिडी दी जाती है राज्यों को, जहां पर अगर वो प्राइस कम कर सकती हैं क्योंकि ऑब्वियसली उनको सब्सिडी मिली हुई है। लेकिन वहीं पर एक प्राइवेट रिफाइनरी है जिन्हें सरकार ने कोई भी सब्सिडी नहीं दी, तो उन्हें नुकसान उठाना पड़ जाता है। यह देखते हुए उच्च ईंधन की कीमतों का प्रभाव। अब देखिए हमारे देश के अंदर जैसे ही प्राइस, या फिर किसी भी देश के अंदर बात करें, प्राइस अगर तेल का इंक्रीज होगा, हर चीज का प्राइस इंक्रीज होगा, हर छोटी से छोटी चीज का प्राइस इंक्रीज हो जाता है। रीजन ये क्योंकि कोई भी सामान एक जगह से दूसरी जगह आता कैसे है, ऑब्वियसली ट्रांसपोर्ट किया जाता है। उस ट्रांसपोर्ट को चलाया कैसे जाता है, तेल से चलाया जाता है। डीजल उसके अंदर सबसे मेन भूमिका निभाता है। अब डीजल के ऊपर प्राइस इंक्रीज हुआ तो उसमें रखा जो प्रोडक्ट है वो भी तो इंक्रीज हो जाएगा। अब ये रखा जो प्रोडक्ट है जो लास्ट कंज्यूमर तक पहुंचता है, उस कंज्यूमर को इस बढ़े हुए प्राइस को पे करना पड़ता है। तो सारा प्रभाव इस कंज्यूमर पर, इस सिटीजन पर, इस आम आदमी नागरिक पर पड़ता है। तो ऑब्वियसली जैसे ही प्राइस इंक्रीज होगा तो यहां पर आम नागरिक को उसका भुगतान तो करना ही पड़ेगा। आगे की राह क्या बोली गई है, देखिए आगे की राह बहुत एक काफी टाइम से हम सुनते भी आ रहे हैं, विविधता लाने की जरूरत है हमें हमारे स्रोत के अंदर। फॉर एग्जाम्पल हम जैसे ब्लेंडिंग कर सकते हैं, एथेनॉल को ब्लेंड कर सकते हैं, जैसे मैंने आप लोगों को बताया जो गन्ने से जो जूस निकलता है उसका एथेनॉल बनाकर उसके अंदर हम ब्लेंड कर सकते हैं, इसके अंदर पेट्रोल के अंदर। इलेक्ट्रिक मोबिलिटी यानी इलेक्ट्रिक को आगे बढ़ावा दे सकते हैं। ऑब्वियसली इसके ऊपर सरकार योजनाएं चला रही है, फेम 1 फेम 2, यहाँ पर सब्सिडी भी दी जा रही है।
लेकिन ये इतनी ज़्यादा मात्रा में अभी तक बढ़ी नहीं है, जिसके कारण हमें वो एक लाभ दिख नहीं रहा है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम इन उपायों को अभी लागू ही ना करें, हमें धीरे धीरे इनको आगे बढ़ाने की जरूरत है। दूसरी यहाँ पर बोला गया है कि सरकार को जो सार्वजनिक क्षेत्र के तेल उपक्रम है, यानी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो तेल से जो चल रही हैं, जिससे कहीं ना कहीं जो सिटीजन है, जो लोग हैं, उनको प्रभाव पड़ता है उनके तेल के इंक्रीज होने पर, उनके प्राइस पर इंक्रीज होने पर, तो उनके ऊपर टैक्स कम कर दे, जिसके कारण क्या होगा कि लोगों को इससे कहीं ना कहीं राहत मिलेगी। और एक बात यहाँ पर सरकार को ये करनी होगी कि जो ईंधन है, जो फ्यूल है, जो अन्य पेट्रोल प्रोडक्ट है, उनको एक्सपोर्ट करना रोकना होगा, क्योंकि हम देखिए हम बाहर से खुद मंगा रहे हैं, हम मंगा कर दूसरे देशों में भी हम भेज रहे हैं, जिसके चलते क्या हो रहा है कि हमारा प्राइस भी हम यहाँ पर तेल ना रखकर दूसरे देशों में भेज रहे हैं, जिससे हमारे देश में कमी हो पा रही है। तो इससे क्या है कि आप दूसरे देशों को कम कर दीजिए, आप उनको मत भेजिए, जिससे क्या होगा कि जो रिफाइनरी है वो अपने ही देश में बेचने के लिए मजबूर होगी और कहीं ना कहीं इसमें प्राइस के अंदर कमी देखने को मिल सकती है। ये एक उपाय बोले गए हैं। खैर, उम्मीद करता हूं कि कंप्लीट जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि प्राइस कैसे इंक्रीज हो रहा है पेट्रोल का, डीजल का, और गवर्नमेंट कैसे कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, अलग अलग सरकारें कैसे या अलग अलग राज्य हैं इसके ऊपर कैसे रिएक्ट करेंगे, आने वाले टाइम में ये देखने वाली बात होगी। खैर, पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। Thank you.